Hello guys, welcome to another lecture of differential equation. इसमें हम Clarets equation क्या होता है, वो देखने वाले, इसका आप Clarets form भी कह सकते हो. तो Clarets equation क्या होता है? Differential equation जो आपकी कुछ इस form पर दे रखी है, y equals to px plus f of p. तो इस टाइप के differential equation को हम कहते है, Clarets form या Clarets equation. जहाँ क्यों होती है, Clarets equation जहाँ पर p आपका होता है, dy over dx, और f of p है आपका यहाँ पर function of p only. ठीक है? तो इस टाइप एक्वेशन जहाँ पर भी आपको देखीगी, तो आपकी Clarets equation है, या इसमें Clarets form भी कह सकते हैं. अब इस equation को कैसे solve करते हैं? तो यह हमें देखना है, तो यह हमें देख रहा है, यह आपका equation solvable for y है, क्योंकि यह आपको y equals to fpx के form पर देख रही है, y equals to fpx के form पर देख रही है, तो यह आपका solvable for y होगा. तो solvable for y की case में क्या करते थे? differentiation with respect to x, तो similar यहाँ पर हम करेंगे, इसको हम x के respect में differentiate करेंगे, clearance equation को solve करनाई के लिए, ठीके? तो इसको differentiate with respect to x करोगे, तो यह आएगा dy over dx, यहाँ पर क्या आएगा? p plus dp over dx into x. f of p का differentiation करोगे with respect to x, तो क्या आएगा है यहाँ पर? f dash p, और p का क्या होगा? dp over dx, ऐसी होगा, क्योंकि जब यहाँ पर हम f of x का differentiation करते थे with respect to x, तो हम क्या लिखते थे? f dash x, अभी क्या आपके पास? f of p है, तो पहले तो आप f dash p लिखोगे, वहाँ पर तो आपका x था, तब आपका x के respect to differentiate होगा, तो तब आपका cancel out होगया, लेकिन जब आपके यहाँ पर p के उस पर हो रहा है, differentiation, p count differentiation करते थे with respect to x, तब क्या आपका dp over dx, तो यह क्या है? f dash p into dp over dx, तो dy over dx क्या होता है? p होता है, तो यह होगा, p equals to p plus x times dp over dx plus f dash p dp over dx होगया, तो p से p cancel होगया, और यह क्या बन गया है यहाँ पर? यह आगया हाँ पर dp over dx, common निकालेंगे तो आएगा x plus f dash p equals to 0 आगया, तो दो चीज़ बन गई, एक तो आगया dp over dx equals to 0, और एक आगया x plus f dash p equals to 0, यह चीज़ आपका form होगया, इसे equation first माल लेते हैं, यह आपका equation 2 होगया, और यह आपका equation 3 होगया, ठीके? तो यहाँ पर क्या आ रहा है देखो, यह आपका dp over dx equals to 0 आ रहा है, तो मतलब यहाँ पर जो p की value होगी, वो आपका constant रहेगा, p यहाँ पर आपका constant रहेगा, क्योंकि इसका differentiation होगा with respect to x, वो 0 है, तो p यहाँ पर constant है, तो यहाँ पर constant को हम c की equal भी बान सकते, तो p equals to c आ गया, ठीके? अब हम क्या करेंगे यहाँ पर? हम equation first जो हमने पस differential equation है, जैसा हम पहले से करते आ रहे है, elimination p का, तो यहाँ पर भी हम ही करेंगे, p equals to c है, तो इसको हम eliminate करेंगे first से, तो क्या आएगा? p equals to c यहाँ पर हम put करेंगे, तो यह हो जाएगा y equals to cx plus f of c, तो यह आपका है आपका general solution आने वाला है, required differential equation का, ठीक है, जो आपका y equals to px plus f of p है, उसका जो आपका solution आएगा, वो क्या रहेगा general solution? y equals to cx plus f of c, अगर यहाँ पर हम equation first और equation third पर यहाँ पर eliminate करना चाहिए p को, तो यहाँ पर आपका singular solution मिलेगा, तब हमने यहाँ पर नहीं करा, हमने यहाँ पर यह चीज़ करिए p equals to c, तो p equals to c हमने यहाँ पर put करा, तो आपको मिला है y equals to cx plus f of c, तो यहाँ पर अगर हम देखे, तो यहाँ पर हुआ है आपका बाकी सब चीज़ आपकी same है, लेकिन p के बदले आपका यहाँ पर c आ चुका है, यहाँ पर p था, और यहाँ पर क्या आगे आपका c आ चुका है, similarly यहाँ पर भी p था और यहाँ पर आपका c आ चुका है, ठीके, तो अगर हम यहाँ पर कोई भी clarity equation को उसका general solution में निकालना है, किसी भी हमें clarity equation का general solution निकालना है, तो हम क्या करेगे यहाँ पर P को replace कर देंगे C से, P को अगर हम C से replace कर देंगे तो आपके यहाँ पर Clarets equation का general solution आ जाएगा, ठीक है? तो इसके हम कुछ questions देखते हैं, हम यहाँ पर ऐसी करना पड़ेगा, हम यहाँ पर P को C से replace करना पड़ेगा, अगर हमने P को C से replace कर दिया, तो आपके हम यहाँ जनल solution आपको मिल जाएगा, कई-कई आपको direct दिख रही होगी, Clarets equation, Clarets Swarm को direct यहाँ पर दिख रही होगी, कई-कई पर हम बनाना पड़ेगा Clarets Swarm पे, मैं आपको कई दूसरी differential equation दी होगी, उसमें आपको पहले Clarets Swarm पे convert करना पड़ेगा, उसके बाद आपको यहाँ पर P के जगवा C put करना पड़ेगा, ठीक है, तो यहाँ से आपका Clarets equation का general solution, जो Clarets differential equation आपको दिख रही है, उसका general solution आपको मिल जाएगा, ठीक है, अब से कुछ questions देखते हैं, तो पहले कुछ यहाँ आपको simple questions ले लेते, तो अभी हमने देखा, आपको Clarets equation के रहता है, y equals to Px plus F of P, तो यहाँ आपकी यहाँ पर Clarets form रहती है, इसमें आगर आपको दिखा, तो हमें simple का put करना है, P के जगवा हमें आपको C put करना है, तो पहले question देखो, बोला है, y equals to x dy over dx plus dy over dx का whole square, जहाँ पर dy over dx आपका यहाँ पर P है, तो हमें देख रहा है, यहाँ पर simple, यहाँ आपको Clarets equation बन रहा है, y equals to Px plus function of P, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे simple, हम यहाँ पर P के जगवा X put कर देंगे, तो यह क्या बन जाएगा, y equals to Cx plus Cx square, यह equation कुछ आपके इस form पे, y equals to Px plus P square है, ठीके, तो यहाँ पर हमें क्या put करना है, P के जगवा C put करना है, तो हमने P के जगवा C substitute कर दिया, तो y equals to Cx plus C square, तो इसमें direct हमें दिख गी क्या आपकी Clarets equation है, नेक्स्ट देखो क्या आपके पास, P equals to log of Px minus y, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, अभी आपको Clarets form पर नहीं दिख रही है, तो एक चीज़ यहाँ से हो सकता है, अगर यहाँ पर लोग को left hand side भेजू, तो क्या होगा, e to the power P equals to Px minus y, यह चीज़ हो जाएगा, यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, y equals to Px minus e to the power P, तो यह आपकी क्या बनगी, Clarets equation बनगी, देखो, यह आपका y equals to आगया, Px plus F of P के form पर, तो यहाँ पर क्या होगा, P के जगाच C put करेंगे, तो यह आगया, y equals to Cx minus e to the power C, इसको हम left-hand side भीज़ेंगे, तो आएगा sin Px cos y minus time cos Px sin y equals to P, तो यह आएगा sin Px minus y equals to P, यह चीज़ फॉर्म हो गया, अब sin को मैं right-hand side भीज़ेंगे, तो inverse पर आजाएगा, Px minus y equals to sin inverse P, और यह बनगी आपका y equals to Px minus sin inverse P, तो यह भी क्या बन गया, इस फॉर्म पर आपका आना चाहिए, y equals to Px plus F of P, तो Px minus time F of P आपके हैंपर बन रहा है, तो यहाँपर हम क्या करेंगे, P के जगाव C put करेंगे, तो y equals to Cx minus sin inverse C, तो यह चीज़ आपका यहाँ से आगया, तो यहाँपर आपको देख रहा हैं इन दो कॉशन पर, इसमें आपको clearest form पर नहीं दिया था, इसमें हमने फ़रे बनाया, उसके बाद हमने P के जगाव C put करा, तो आपको ऐसी चीज़ में भी देखने को मिलेगा कॉशन में, जहाँपर आपको clearest equation नहीं बन रहा, पहले आपको बनाना पड़ेगा, उसके बाद आपको P के जगाव C put करना है, लास्ट उशन देखो यहाले इसमें, P स्कॉर इंटो X स्कॉर मैनस A स्कॉर मैनस टाइम 2PXY, आपको P स्कॉर इंटो X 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 स्कॉर इंटो Y स्कॉर इंटो X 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 स्कॉर हो गया वाइक्वश्च तो by punch माइनकश प्लस अंडरूट एसिक्वाई एस प्लस बिस्वार तो यह चिज आपके यहां से form होगी तो यह आप कि यहांपर आरहा है वाइक्वश्च प्लस एप cx माईनस फ्लस अंडरूट एस in aare AG बिस्वाई तो यह चिसद आपके हां स्क्राइब यह जाएगा c स्क्वार a स्क्वार प्लेस b स्क्वार तो यह आपके हैं पर required solution आने वाला है इस clarity form का जो आपको यहाँ पर दिख रहा है ठीक है यहाँ कहा सकते हो यह जो कोशन यहाँ पर है इसका जो general solution होगा यह आप इसका use करके हमें आपर इस differential equation का general solution यहाँ पर निकालना है तो इसको आगर यहाँ पर expand करेंगे तो यह क्या आएगा p2xy plus px2 minus time py2 minus time xy is equal to h2 p यह चीज हो गया तो यहाँ पर क्या होगया p2xy हो गया यहाँ पर कुछ common आपके निकल रहा है p common आएगा तो P x square minus y square और यहां से भी minus h square को मैंना आ गया minus time x y equals to 0 यह चीज़ है question पर क्या दे रखा है दे रखा है x square equals to u y square equals to v तो यहां पर इसको हम differentiate करेंगे du dv निकालेंगे तो यह क्या आएगा देखो यहाएगा 2x dx equals to du और 2y dy equals to dv आ गया अब यहाँ पर क्या करो यहाँ पर अगर हम dv over du निकालें dv over du और दूसरे में क्या निकालना है dy over dx यहाँ से dv over du देखो तो यह क्या आएगा 2y dy upon 2x dx तो यह आगा y dy upon x dx तो यहाँ से dy over dx केतना आ गया यहाँ आज़ेगा आपके पास x over y into dv over du और dy over dx पता हमें p होता है तो p किसकी equal आ गया x over y into dv over du तो जहाँ पर भी आपको यहाँ पर p दिख रहा है उसके जगों यहाँ पर हम यह चीज़ पूट कर देंगे ठीके तो यहाँ से क्या आ गया यहाँ आज़ेगा आपके पास x square y square into p square है तो यहाँ आज़ेगा आपके यहाँ आपके आपके पास x over y into dv over du ब्रैकेट में x square minus y square minus h square minus xy equals to 0 तो यहाँ से आपके कुछ cancel out हो रहे हो यहाँ से cancel out भी हम करेंगे तो y से y आपका ही cancel हो गया तो यहां से क्या है आगे देखो यहां जगा आपके पास यहां पर x square dv upon du का square नीचे आगया y यहां पर क्या है आपके पास यहां पर है आपके पास x over y into dv over du इसको बैसे लिखेंगे x square minus y square minus h square minus time xy equals to 0 हो गया ठीक है अब यहां पर हम क्या कर रहे हैं यहां पर हम x over y को common अगर निकालेंगे इन में से पूरी equation में से यहां पर अगर x over y को common निकालेंगे तो क्या होगा x over y तो आपका बाहरा आ गया अंदर के बचा अंदर आएगा आपका देखो यहां आएगा x square और साथ में क्या बनेगा देखो, यह आपका x यहां पर पहले सी है, x square तो यहां पर है और x आपका यहां पर पहले सी है, तो आगे x इंटू यहां अंदर आएगा x square, bracket में dv over du का square, plus अंदर आजाएगा x square, minus y square, minus h square, dv over du, और यहां पर क्या आगया, minus time y square, क्योंकि उपर आपका क्या है, minus x y है, तो x को हमने बाहर common लिया, नीचे आपका denominator पहले y है, तो यहां पर y square आएगा, तो y से y cancel होगा, तब आपका यहां पर y बनेगा, किसके equal आगया, 0 के equal आगया, clear हो गया यहां तक, यहां पर हमने y से y आपका cancel किया, तो इसके बाद हमने क क्या कर रहे हैं, यहां पर x over y common निकालने से क्या होगा, तो x over y common निकालने से क्या होगा, अंदर आपका यह चीज होगा, ठीक है, अब यहां पर क्या होगा, देखो, x over y का right hand side बेजिएंगे, तो क्या आएगा, x square dv over du का square, plus x square minus y square minus h square dv over du, minus time y square equals to 0 हो गया, यह चीज हो ग अब यहां पर देखो, यहांपर हम dv over du को अभी फाल फिलाल के लिए हम p मान ले रहे, यह p आपका वो वाला नहीं है, dy over dx वाला पका यह नहीं है, दूसरा p है, वो आपका दूसरा p था, यहांपर हम capital p मान रहे, dv over du, आप चाहो क्यों भी मान सकते हो, कुछ और भी मान सकते हो, मैंने अभी समझन यह p है, capital p, ठीक है, तो यह आपका आजएगा u times p square, plus u square minus time v square minus time h square, सोरी आपका u और v है न, x square आपका u रहेगा, और यह आपका v रहेगा, क्योंकि x square आपका u है, और यह आपका यहांपर v रहेगा, तो u minus v minus h square, और dv over du को हमने p मान रहे है, तो आपका p minus time v equals to 0, तो कुछ इस फॉर्म पर आपका यहांपर इस बन गया, ठीक है, clear हो गया, तो यहांपर भी कुछ common आपका निकल सकते है, देखो यह आपके पास up square plus, यह आएगा आपके पास up minus time vp minus time h square p minus time v equals to 0 हो गया, अब यहांपर देखो क्या होगा, यह आपका common निकलेगा, और साथ में p भी न आपका आजाएगा, v और bracket में क्या सकता है, p plus 1, minus time h square p equals to 0, आपके यहांपर ऐसी रहा, यह चीज़ हो गया, अब देखो क्या होगा, यहांपर, minus v bracket में p plus 1 को हम राइटन साइट भीजेंगे, तो क्या बनेगा, यह आज एगा आपके पास v bracket में p plus 1, और यह हो गया, up, p plus 1 minus time h square p हो गया, यह चीज़ हो गया, ठीक है, अगर यहां से हम v निकाले, v की value हम निकाले, और v की value हम कैसे निकालेंगे, यहांपर हम denominator पे p plus 1 से divide दे दे, p plus 1 से अगर इसको divide करेंगे, तो यहां से आप v की value निकलेंगे, तो v equals to क्या आज़े है, आपर, up minus time h square p over p plus 1, आप चा तो इसको अगर हम देखें, तो यह आपकी clear rate swarm पे कुछ बन रखी है, कैसे बन रखी है, clear rate swarm हमारे के पास है क्या, clear rate swarm है, आपके पास y equals to px plus f of p, यह आपके पास यहाँ पर clear rate swarm है, जहाँ पर आपको दिख रहा है कि आपके पास y है, वो यहाँ पर v है, और यहाँ पर जो x है, वो है u, और जो आपको यह small p दिख रहा है, जो हम आपके पास यहाँ पर capital p है, यह आपके पास capital p है, और यहाँ पर जो यह function है p का, यह आपको यह पूरा यह चीज़ है, ठीक है, तो आपका similar यह clear rate swarm बन रहा है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते है, यहाँ से हम p की जग़ c put कर सकते हैं, सबज मारा, लेकिन यह जो p मैं कहा रहा हूँ, इसकी p है की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि आपका यह form बन रहा है, इसलिए मैं कहा रहा हूँ कि इस p की जग़ा हम c put करेंगे, ठीक है, तब ही मैंने कहाँ आप confused नहीं होना है, यह p आपका, इस p की है, माइनस टाइम क्या आएगा, h square c over c plus 1, तो यह आपके यहाँ पर required general solution होने वाला है, इस differential equation का, तो ऐसे आपको यह करना है, यह आपका equation p over du के जग़ा, p put किया था, और यह p आपका alphabet वाला p है, खाली हमने मानने के लिए हाँ पर dv over d के जग़ा, p put करा, तो आपका यह चीज़े हम पर बना, पुरा solve करा, तो finally आपका यह आपका यह आया, अगर यह p हम नहीं करते हैं, तो dv over du आ जाता आपका, तो वो भी हम कहत है, तो वैसे हमने थोड़ा short बनाने के लिए इसको p मान लिया, या कुछ और भी मान सकते हो आप, तो उसके बाद हमने देखा कि आपका यह चीज़े हम आपने c put करा, तो यह आपका final यहाँ पर solution बना, तो इस तरह के से आपका यह equation solve होती है, ठीक है, आप next वीडियो पे य तो च्ज़े इन